Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज निफ्टी के अंदर, इंडेक्स के अंदर मतलब एक अच्छी खासी जो है मूव देखने को मिली है काफ़ी टाइम बाद। और अगर ये मूव अगर रिटेन करेगी और इस क्वार्टर, इस जो है वीक के अंदर अगर ये मूव जो है रिटेन करती है और आगे जो है फर्दर कंटिन्यूसली अगर इसमें देखने को मिलता है कहीं ना कहीं एड ऑन, तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो आपको जो है करेक्शन का जो एक अच्छा खासा जो है करेक्शन जो चल रहा था सात आठ महीने से, वो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो है कंप्लीट होता हुआ दिखेगा। क्योंकि अगर आप देखेंगे स्मॉल कैप, मिड कैप सबके अंदर जो है एक अच्छी खासी आज खरीदारी जो है देखने को मिली है। तो देखते हैं कैसा रहता है आने वाला महीना या ये हफ्ता। तो काफ़ी कुछ जो है पॉजिटिविटी तो जो है आज अच्छी खासी जो है देखने को मिली है। तो बात करते हैं आज कौन-कौन सी कंपनीज़ ने अपने रिजल्ट पोस्ट किए हैं और कैसे रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे बजाज इलेक्ट्रिकल्स की। तो बजाज इलेक्ट्रिकल्स के अगर आप नंबर्स देखेंगे तो इनकम में तो कहीं ना कहीं जो है आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी हल्की फुल्की, एक क्वार्टर एंडेड या ईयर एंडेड लेवल पे, लेकिन आपको प्रॉफिट के अंदर डिक्लाइन ही देखने को मिलेगा क्वार्टर एंडेड चाहे ईयर एंडेड लेवल पे। और इनके मार्जिन्स अगर आप देखेंगे तो मार्जिन्स नौ परसेंट से छः परसेंट के जो है इनके मार्जिन्स रह गए हैं। तीन रुपये का जो है इस बार कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है। तो कहेंगे इनपुट कॉस्ट की मार तो जो है कंपनी पर पड़ती हुई दिख रही है, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, इनकम के अंदर भी कोई ऐसी ज़्यादा खास ग्रोथ नहीं है। सबसे बड़ी बात आप ये भी देखें कि इनकम के अंदर भी कोई ऐसी खास ग्रोथ नहीं है, मतलब कंपटीशन अच्छा खासा जो है ये कंपनी इस समय पे झेल रही है। और ये जिस जो है सेक्टर की कंपनी है, जिस तरीके के इनके प्रोडक्ट हैं, उसके अंदर वैसे ही कंपटीशन मार्केट के अंदर अच्छा खासा और ज़्यादा जो है होता हुआ दिखेगा। तो थोड़ा कॉशियस रहने की ज़रूरत है इस स्टॉक के अंदर। Kajaria Ceramics, Kajaria Ceramics की अगर बात करेंगे तो क्वार्टर एंडेड आपको जो है डिक्लाइन देखने को मिलेगा प्रॉफिट के अंदर। और यहाँ पे अगर बात करते हैं year on year, year ended अगर आप देखेंगे तो परफॉर्मेंस अच्छी है इसकी हर पैरामीटर पे, इनकम में भी ग्रोथ है, प्रॉफिट के अंदर भी ग्रोथ है और इबिटदा के अंदर भी जो है आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। और मार्जिन्स भी कहीं ना कहीं ठीक ठाक सदे हुए से हैं, एक सत्रह अठारह परसेंट के जो है कंपनी मार्जिन करती हुई दिख रही है। डिविडेंड भी दिया है तीन रुपये का। अब बात करते हैं Star Cement की। Star Cement की परफॉर्मेंस वाकई में जो है गजब आई है। ओवरऑल इस सेक्टर के stocks की आप परफॉर्मेंस देखेंगे इस क्वार्टर की, उनको देखते हुए, क्योंकि अभी रिसेंटली जो है सागर सीमेंट की जो है परफॉर्मेंस आई थी, वो कंपनी जो है लॉस में जाती हुई दिखी है इस बार। आप देखेंगे प्रॉफिट से जो है लॉस में आती हुई दिख रही है। यहाँ पे देखेंगे लेकिन Star Cement ने वाकई आप देख सकते हैं ईयर ऑन डेट देखें चाहे आप क्वार्टर एंडेड देखें, हर जगह पे हर पैरामीटर पे जो है कहीं भी आपको डिक्लाइन देखने को नहीं मिलेगा। एक अच्छी खासी सदी हुई जो है ग्रोथ है इस कंपनी की तरफ से जो है देखने को मिल रही है और सदे हुए इनके जो है मार्जिन्स भी आते हुए दिख रहे हैं। हालांकि कंपनी ने कोई भी डिविडेंड इस बार नहीं दिया है, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत ही सो सॉलिड है। मैंने अभी रिसेंटली जो है इस पर एक एनएल एक वीडियो भी जो है बनाई है फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस की, आप जरूर जो है देख सकते हैं उस वीडियो को, बहुत ही सॉलिड। और इनके आगे के जो प्रोजेक्ट्स हैं मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो है कंपनी एक बेहतर परफॉर्म करती हुई दिखेगी आने वाले टाइम में। अच्छा खासा करेक्शन भी हो चुका है तो यहाँ से कहीं ना कहीं बढ़ती हुई दिखेगी। सफ़ायर फूड की अगर बात करें, आप ये जो रेड जो देख रहे हैं जहाँ पे वहाँ पे जो है कंपनी कहीं ना कहीं जो है इन्होंने प्रॉफिट नहीं लॉस पोस्ट किया है, इसलिए जो है मैंने वो रेड जो है मार्क किया है। लेकिन आप देखेंगे यहाँ पे तो ये वाला क्वार्टर भी कुछ खास जाता हुआ ही नहीं दिखा है। इनकम प्रॉफिट के अंदर जो है डिक्लाइन, इबिटदा के अंदर डिक्लाइन, तो यहाँ पे भी मेरे हिसाब से जो है कॉशियस रहना चाहिए। अभी सफ़ायर फूड पे वो बात ठीक है कि ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो कंपनी जो है लॉस से प्रॉफिट में आती हुई दिख रही है, और ईयर एंडेड भी देखेंगे तो लॉस अच्छे खासे लॉस सौ करोड़ के लॉस से जो है फोर्टी सिक्स करोड़ के जो है प्रॉफिट में आती हुई दिख रही है। लेकिन तब भी अभी थोड़ा सा कॉशियस रहने की ज़रूरत है। इबिटदा मार्जिन देखेंगे तो हालांकि डिक्लाइन है, लेकिन पॉसिबिलिटी आने वाले टाइम में जो है इबिटदा मार्जिन जो है इसकी इंप्रूव होते हुए देखें। डिविडेंड कंपनी ने इस बार बिल्कुल कुछ नहीं दिया है। डॉक्टर लाल पैथ लैब, जिस तरीके से ये स्टॉक जो है एक अच्छा खासा फॉल दिखाया है ऊपर अपने ऊपरी लेवल से, उस तरीके के रिजल्ट्स तो फिलहाल नहीं दिख रहे, इतने बुरे रिजल्ट भी जो है नहीं आए हैं। लेकिन अब देखेंगे आने वाले टाइम में कि फर्दर जो है एक स्टॉक इंप्रूव होता हुआ दिखेगा या नहीं। अगर इंप्रूव नहीं होता है तो हो सकता है कि आने वाले कुछ क्वार्टर्स के अंदर जो है आपको वो इफेक्ट देखने को मिले जो जितना स्टॉक जो है गिर चुका है। लेकिन अगर फ़िलहाल की अगर पोजीशन देखेंगे आपको जो है इनकम के अंदर कोई क्यू ऑन क्यू के हिसाब से जो है दो परसेंट की आपको जो है डिक्लाइन देखने को मिलेगी, लेकिन वाई ऑन वाई अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे जो है ट्वेल्व परसेंट की आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। अगर आप ईयर एंडेड देखेंगे परफॉर्मेंस बहुत ही सॉलिड परफॉर्मेंस है, कहीं कोई ऐसी मतलब दिक्कत वाली बात तो नहीं दिख रही है। और मार्जिन्स भी अच्छे खासे हैं, उनतीस तीस परसेंट के आसपास के मार्जिन जो है कंपनी इस समय पे कर रही है। छः रुपये का डिविडेंड भी दिया है, तो थोड़ा कॉशियस रहें क्योंकि जिस तरीके से एक अच्छा खासा डाउनफॉल जो स्टॉक के अंदर जो देखने को जो मिला है, तो कहीं ना कहीं क्या है कि आने वाले टाइम में ये स्टॉक दोबारा से जो है रिवाइव होता हुआ दिखेगा या वाकई में जो है ये परफॉर्मेंस ऐसी जो है बनी रहेगी, तो ये थोड़ा सा आप ज़रूर जो है इस पर कॉशियस रहें। लेकिन फ़िलहाल की अगर आप देखेंगे पोजीशन उसके हिसाब से तो जो है स्टॉक को बढ़ना चाहिए, इतना गिरना जो है मेरे हिसाब से जो है ठीक नहीं है। स्टॉक में कहीं ना कहीं एक मूव आनी चाहिए ऊपर की। अगर मूव नहीं आती है तो आप बिल्कुल जो है कॉशियस हो जाएं इस पर कि आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं जो है फिर आपको वो अर्निंग्स में भी देखने को मिलेगा उस तरीके का। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं Bharti Airtel. Bharti Airtel की परफॉर्मेंस अच्छी है, लेकिन आप यहाँ पे जो डिक्लाइन जो दे, आपको जो लॉस जो देखने को मिल रहा है, मतलब प्रीवियस ईयर में जो है कंपनी लॉस में थी, लेकिन अब देखेंगे तो इस साल जो है कंपनी प्रॉफिट में आती हुई दिख रही है, एक अच्छे खासे प्रॉफिट में जो है आती हुई दिख रही है। परफॉर्मेंस अच्छी है। इनके अगर मार्जिन की भी बात करेंगे तो एक पचास चालीस पचास परसेंट की जो है कंपनी मार्जिन भी कर रही है। तीन रुपये का जो है इन्होंने डिविडेंड भी दिया है। तो देखेंगे Bharti Airtel के जो है एक उम्मीद से बेहतर नतीजे जो है आते हुए दिख रहे हैं और पॉसिबिलिटी है कि ये कंपनी जो है आने वाले टाइम में और बेहतर परफॉर्मेंस दिखाती हुई नजर आएगी इस सेक्टर के अंदर, क्योंकि ज़्यादा कंपटीशन वाले ज़्यादा कॉम्पिटिटर है नहीं, भारतीय है और जियो है, तो कहीं ना कहीं जो है मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये कंपनी जो है और बेहतर परफॉर्म करती हुई दिखेगी। Jubilant Ingrevia, तो इस बार भी जो है कंपनी हालांकि क्यू वन क्यू के हिसाब से देखेंगे तो इसकी परफॉर्मेंस कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलेगी। एक परसेंट की ग्रोथ है जस्ट इनकम के अंदर।
और आप देखेंगे डिक्लाइन है प्रॉफिट के अंदर 47 परसेंट का। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉशियस रहना है कि इतना डिक्लाइन कैसे आता हुआ दिखा है और इनकम भी कोई बढ़ी नहीं है। लेकिन आप ई quarter ended Y on Y देखेंगे या year ended Y on Y देखेंगे, शानदार परफॉर्मेंस है, मल्टीफोल्ड है। अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे आप इनकी परफॉर्मेंस तो सुधर तो रही है। अगर इसको जो स्टैंड अलोन भी कर दिया है, आप देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस इसकी जो है बरकरार रहेगी या नहीं, तो इस चीज़ को जो है ज़रूर आप समझ के रखें और उस तरीके से जो है इसमें काम करें। हालांकि मार्जिन इनके ठीक हैं, सोलह सत्रह परसेंट के मार्जिन जो है कंपनी कर रही है, ठीक ठाक मार्जिन जो है कर रही है। और डिविडेंड हालांकि इन्होंने कुछ नहीं दिया है। IOC की अगर बात करें तो IOC के रिजल्ट बढ़िया हैं, लेकिन आप क्वार्टर क्वार्टर के हिसाब से लेकिन अच्छे हैं। इनकम फाइव परसेंट की ग्रोथ है, तेरह परसेंट की ग्रोथ प्रॉफिट के अंदर है। वाई ऑन वाई में अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट की इनकम के अंदर ग्रोथ है और डिक्लाइन है ट्वेंटी टू परसेंट का प्रॉफिट के अंदर। आप ईयर एंडेड अगर आप देखेंगे फोर्टी वन परसेंट की ग्रोथ है इनकम के अंदर, एटीन परसेंट की ग्रोथ प्रॉफिट के अंदर है। तो एक अच्छे खासे सदे हुए नतीजे जो है कंपनी ने पोस्ट किए हैं। जिस तरीके से एक अच्छा खासा आप क्रूड ऑयल के अंदर उछाल देख रहे हैं, सब कुछ जो है इस समय पे जो है इनके विपरीत सही जो है दिख रहा है, लेकिन तब भी एक सदे हुए रिजल्ट हैं इनके। और यहाँ पे आप देखेंगे इनके सात आठ परसेंट के जो है मार्जिन्स भी हैं। ढाई टू पॉइंट दो रुपये चालीस पैसे का इन्होंने जो है डिविडेंड भी दिया है और इस बार जो है इन्होंने बोनस भी दिया है। आप देख रहे होंगे बोनस वाले कॉलम में वन रेशियो टू का, मतलब अगर आपके पास में दो स्टॉक अवेलेबल हैं तो आपको जो है एक स्टॉक और मिल जाएगा। तो बढ़िया नतीजे और साथ के साथ बोनस भी आपको जो है प्रोवाइड कराया है। लेकिन मार्जिन्स पे ज़रूर जो है नज़र रखें, क्योंकि मार्जिन्स इनके जो है बहुत ही कम है, सात आठ परसेंट के मार्जिन्स पे जो है कंपनी काम कर रही है। अनूप इंजीनियरिंग की अगर बात करें तो अनूप इंजीनियरिंग की अगर बात करेंगे तो आप क्वार्टर एंडेड अगर वाई ऑन वाई अगर आप देखेंगे परफॉर्मेंस डिक्लाइन है इनकम के अंदर, प्रॉफिट के अंदर आप देखेंगे उन्नीस परसेंट की ग्रोथ है। और यहाँ पे अगर आप ईयर एंडेड देखेंगे तो जो इनकम है उसके अंदर थ्री परसेंट की ग्रोथ है, सत्रह परसेंट की प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ है, लेकिन मार्जिन इनके बढ़िया हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास के जो है कंपनी मार्जिन इस अब में जो है करके चल रही है। पॉसिबिलिटी है आने वाले टाइम में थोड़ा सा आप इस स्टॉक में ना आप लॉन्ग की सोचें, बहुत शॉर्ट की ना सोच के चलें, क्योंकि ये इंजीनियरिंग सेक्टर से रिलेट करता है स्टॉक। अच्छे खासे इनकी जो है ऑर्डर बुक है, तो अभी फ़िलहाल की पोजीशन देखेंगे तब भी थोड़ा सदी हुई सी लेके आई है, जो एडवर्स सिचुएशन आती हुई दिखी है करीब करीब उसके हिसाब से भी, तो थोड़ा लॉन्ग की तरफ सोचें। बढ़िया है, कंपनी अच्छी है, मार्जिन अच्छे कर रही है, आठ रुपये का डिविडेंड भी दिया है, तो थोड़ा सा इस बार की अर्निंग्स को अगर आप थोड़ा भूल भी जाएँ तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। नीचे अगर आपको मिले स्टॉक बिल्कुल जो है पकड़ के चलना चाहिए, तो आप थोड़ा सा एक लॉन्ग की सोचें। तो इसमें सबसे ज़्यादा सॉलिड नतीजे किसके आए हैं वो मैं आपके सामने जो है रखूँगा इस बार। तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे बढ़िया जो नतीजे हैं Star Cement, आपको जो है बिल्कुल ये स्टॉक जो है देख के रखना चाहिए। Bharti Airtel, Jubilant Ingrevia and IOC को भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो कुछ कंपनीज़ के रिजल्ट बहुत ही शानदार हैं, तो उन पे जो है आप अपना जो है एक व्यू ले सकते हैं और उनमें जो है ख़रीदारी या आप उनको जो है अगर रिटेन करना चाहते हैं तो बिल्कुल इनको जो है रिटेन कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ और रिजल्ट्स के साथ में। Thank you for watching this video.